सभी को प्यार भरा नमस्कार। Imperial Agro Classes में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ जेट 2011 का पेपर कृषि विज्ञान का। कल हमने जो क्लास डिस्कस की थी वो किया था जेट 2012 का कृषि विज्ञान का पेपर। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको जाके देखो। और ये 2011 में जो एग्रीकल्चर का पेपर आया था जेट का, उसका वो है, तो उस बारे में आज हम बात करेंगे। देखते हैं कैसे क्वेश्चन आए थे और इनके क्या आंसर है और कैसे हम पेपर को आसानी से हल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, सरसों का वानस्पतिक नाम क्या है? सरसों का वानस्पतिक नाम क्या है? Option A Sesamum indicum, option B Brassica juncea, option C Arachis hypogaea और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ब्रेसिका जुंसिया। ब्रेसिका जुंसिया इसका क्या है? राइट आंसर है। सीसेमम इंडिकम किसका नाम होता है? सीसेमम इंडिकम होता है तिल का वानस्पतिक नाम और एरेकिस हाइपोजिया होता है मूंगफली का वानस्पतिक नाम। तो ब्रेसिका जुंसिया सरसों का, सीसेमम इंडिकम तिल का और एरेकिस हाइपोजिया मूंगफली का। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, वायुरोधक या ऊंचे वृक्ष बाग जिस दिशा में लगाए जाने चाहिए वह है। यानी कि जो बाग होता है उसमें वायुरोधक ऊंचे वृक्ष लगाए जाते हैं, वो किस दिशा में लगाए जाते हैं? उत्तर, पूर्व, दक्षिण या पश्चिम। तो हमेशा जो वायुरोधक या ऊंचे वृक्ष लगाए जाते हैं वो पश्चिम दिशा में लगाए जाते हैं, क्योंकि हमेशा जो तेज हवाएं और गर्म हवाएं आती हैं वो हमेशा पश्चिम दिशा की तरफ से ही आती हैं। इसीलिए पश्चिम दिशा में ही क्या लगाए जाते हैं? वायुरोधक या ऊंचे वृक्ष लगाए जाते हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना है आपको। वायुरोधक और ऊंचे वृक्ष बाग में कहाँ पर लगाए जाते हैं? पश्चिम दिशा में लगाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि पश्चिम दिशा से हमेशा गर्म हवाएं आती हैं और तेज हवाएं आती हैं, इसीलिए उनको रोकने के लिए क्या पश्चिम दिशा में क्या करते हैं हम? ऊंचे ऊंचे वृक्ष लगाते हैं। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, अल्फांजो किस स्थान की आम की प्रसिद्ध किस्म है? तो सबसे पहले तो मैं बता देता हूं, आम की अगर आपसे पूछा जाए, क्वेश्चन आए कि आम की सबसे अच्छी किस्म कौन सी मानी गई है आज तक, तो अल्फांजो को माना गया है। सबसे अच्छी किस्म के जो आम होते हैं वो कौन से होते हैं? अल्फांजो होते हैं। अब इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि अल्फांजो किस स्थान की आम की प्रसिद्ध किस्म है, तो अल्फांजो रत्नागिरी जो क्षेत्र है, रत्नागिरी क्षेत्र है, उस स्थान की आम की प्रसिद्ध किस्म है। कहाँ की है? रत्नागिरी क्षेत्र की आम की प्रसिद्ध किस्म है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है, ड्रिप सिंचाई विधि का आविष्कार कहाँ पर हुआ था? ड्रिप सिंचाई विधि का आविष्कार कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन ए इजराइल, फिर बी जर्मनी, फिर सी भारत और डी श्रीलंका। तो जो ड्रिप सिंचाई का आविष्कार हुआ था वो कहाँ पर हुआ था? इजराइल देश में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? इजराइल देश में हुआ था। और जो ड्रिप सिंचाई है मुख्य रूप से एक तो सब्जियों में और जो फल वृक्ष या फल के उद्यान होते हैं वहाँ पर इसको उपयोग किया जाता है। इसके साथ ही उन क्षेत्रों में भी इसका उपयोग किया जाता है जहाँ पर सिंचाई जल की कमी हो।
तो आपको ध्यान रखना है कि जहाँ पर सिंचाई जल की कमी होती है या जहाँ पर फल वृक्ष या सब्जियाँ उगाई जाती हैं, उन्हीं क्षेत्रों में ड्रिप सिंचाई विधि का उपयोग किया जाता है। और ड्रिप सिंचाई का आविष्कार जो किया था वो किया था इजराइल देश ने। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। मिर्च में लाल रंग किसके द्वारा होता है या मिर्च में लाल रंग किसके कारण होता है? तो मैंने पिछले वीडियो में बताया था, उसमें पूछा गया था मिर्च में जो तीखापन होता है वो किसके कारण होता है। पीछे जो एग्जाम मैंने सोल्व करवाया था पेपर पुराना, उसमें क्वेश्चन ये था कि मिर्च में तीखापन किसके कारण होता है, और इसमें क्वेश्चन है मिर्च में लाल रंग किसके कारण होता है। तो ऑप्शन पढ़ते हैं, ऑप्शन ए capsaicin, option B xanthophyll, option C carotene और ऑप्शन डी कैप्सेथीन। तो जो मिर्च में लाल रंग होता है वो होता है कैप्सेथीन के कारण। किसके कारण होता है? कैप्सेथीन के कारण होता है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मिर्च का तीखापन, तो मिर्च का तीखापन किसके कारण होगा? कैप्सेसिन के कारण। दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये हमेशा कंफ्यूज करता है और इसलिए एग्जामिनर इस क्वेश्चन को पूछता ही पूछता है। जरूरी नहीं है कि आप जेट की तैयारी करो, अगर आप अदर एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हो तो उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है। आप एग्रीकल्चर सुपरवाइजर का एग्जाम ले लो, डबल ए ओ का ले लो या और भी अदर जो एग्जाम्स है उसका एग्जाम्स ले लो, क्योंकि इस क्वेश्चन में कंफ्यूज रहता है। एक तो लाल रंग और एक तीखापन, दोनों के वर्ड्स बिल्कुल सेम है, सीन और थीन का अंतर है और स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज हो जाता है। तो मिर्च का लाल रंग पूछा जाए तो लाल रंग हमेशा कैप्सेथीन के कारण होगा, और अगर आपसे पूछा जाए कि मिर्च का जो तीखापन होता है वो किसके कारण होता है, तो वो कैप्सेसिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? कैप्सेसिन के कारण होता है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मूली में तीखापन किसके कारण होता है? तो मूली में तीखापन होता है आइसोथायोसाइनेट के कारण। ये क्वेश्चन सुपरवाइजर 2012 में पूछा गया था कि मूली में तीखापन किसके कारण होता है। आप चाहे तो पेपर उठा के देख सकते हैं। तो किसके कारण होता है? मूली में तीखापन होता है आइसोथायोसाइनेट के कारण। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोपोनिक्स क्या है? अब देखो हाइड्रोपोनिक्स का मतलब ये होता है कि बिना मिट्टी के सिर्फ और सिर्फ पानी में ही पौधों को उगाना क्या कहलाता है? हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है। या क्वेश्चन आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि जलीय या जल में पौधों की खेती करना क्या कहलाता है, तो भी क्या हो जाएगा? हाइड्रोपोनिक्स हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ए होगा, बिना मृदा के पौधों की खेती करना क्या कहलाएगा? हाइड्रोपोनिक्स कहलाएगा। या फिर बिना मृदा के पौधों की जल में, सिर्फ जल में ही खेती करना क्या कहलाएगा? हाइड्रोपोनिक्स कहलाएगा। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम है। खेजड़ी क्या है? खेजड़ी राजस्थान का राज्य वृक्ष है। खेजड़ी क्या है? राजस्थान का राज्य वृक्ष है। तो आपसे वहाँ क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि राजस्थान का राज्य वृक्ष है तो क्या है? खेजड़ी है। अब इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो क्या है? प्रोसोपिस सिनरेरिया। क्या है? प्रोसोपिस सिनरेरिया इसका वानस्पतिक नाम है। और जो खेजड़ी है वो हमारे राजस्थान का राज्य वृक्ष है। तो आपसे क्वेश्चन वहाँ पर एक तरीका और है पूछने का, वहाँ पर आपसे पूछा जा सकता है कि प्रोसोपिस सिनेरेरिया राजस्थान में किससे संबंध रखता है, तो किससे संबंध रखता है, ये हमारे राजस्थान का राज्य वृक्ष है। तो ध्यान रखना है, क्वेश्चन कैसे भी घूम के आ सकता है, आपको अपनी तैयारी को बिल्कुल सही ढंग से करना है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, भूमि में नमी की उपस्थिति या नमी की किससे मात्रा किससे मापी जाती है, यानी कि जो मृदा की नमी होती है वो किससे मापी जाती है। तो देखो ऑप्शन है हाइड्रोमीटर, पोडोमीटर और रेन गेज और नेक्स्ट सी है टेंशियोमीटर। तो जो भूमि या मृदा की नमी मापी जाती है वो मापी जाती है टेंशियोमीटर से। किससे मापी जाती है? टेंशियोमीटर से मापी जाती है। अगर आपसे मृदा तनाव भी पूछ लिया जाए तो मृदा तनाव भी टेंशियोमीटर से ही मापा जाता है। अब अदर जो तीन दे रखे हैं उसका बता देता हूँ। हाइग्रोमीटर जो होता है वो वातावरण की नमी को मापने के लिए हेल्पफुल होता है या उपयोगी होता है, यानी कि जो क्लाइमेट या सॉरी जो एटमॉस्फेयर में जो ह्यूमिडिटी होती है उसको मेज़र करने के लिए हाइग्रोमीटर का उपयोग किया जाता है। यानी कि वातावरण की नमी को तो हाइड्रोमीटर मापता है और मिट्टी की नमी को टेंशियोमीटर मापता है। फिर नेक्स्ट है रेन गेज। रेन गेज का मतलब होता है जो वर्षा की मात्रा जब मापी जाती है तो वो रेन गेज के द्वारा मापी जाती है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, चावल के खेत से कौन सी गैस निकलती है? चावल के खेत से कौन सी गैस निकलती है? एथेन, मीथेन, ऑक्सीजन और CO2। तो इसका राइट आंसर होगा मीथेन। क्या होगा? मीथेन। और इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है सी एच फोर। मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है? C H four. तो क्वेश्चन आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि चावल के खेत से कौन सी गैस की गंध आती है, तो भी क्या हो जाएगा? Methane, C H four. और ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सड़ी हुई मछली की गंध किस खेत से आती है या किस फसल के खेत से आती है, तो भी राइट आंसर इसका क्या होगा? चावल के खेत से। चावल के खेत से सड़ी हुई मछली की गंध भी आती है और वो सड़ी हुई मछली की गंध मीथेन की जैसी होती है, इसलिए मीथेन गैस की बदबू भी आती है और सड़ी हुई मछली जैसी गंध होती है, इसलिए इसको क्वेश्चन को ऐसे भी घुमाकर पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, पपीते में पाए जाने वाला एंजाइम है। तो पपीते में क्या पाया जाता है? पपीते में पपेन नामक एक एंजाइम पाया जाता है और इस पपेन में एक बहुत ही गुणकारी ये तत्व होता है, क्योंकि जितने भी पेट संबंधी बीमारियां होती हैं उनकी जो दवाइयाँ बनाई जाती हैं उसमें इस पपेन का बहुत उपयोग किया जाता है। तो पपेन किससे प्राप्त होता है? पपीते से प्राप्त होता है। और पपेन से कौन सी दवाइयाँ बनाई जाती हैं? पपेन से बनाई जाती हैं पेट संबंधी विकारों को दूर करने के लिए दवाइयाँ बनाई जाती हैं। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पेट संबंधी विकार दूर करने हेतु कौन सी फसल लाभदायक है, तो कौन सी हो जाएगी? पपीता हो जाएगी, क्योंकि पपीते से ही हमें पपेन प्राप्त होता है। ये पपेन जब पपीते कच्चे होते हैं तो उनसे एक सफ़ेद कलर का दूध निकलता है, वही क्या कहलाता है? वही पपेन कहलाता है।
चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 12, कच्चे केले को पकाने में कौन सी गैस काम में आती है? कच्चे केले को पकाने के लिए कौन सी गैस काम में आती है? ऑप्शन है ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, एडेनिन और एसिटिलीन। तो कच्चे केले को पकाने के लिए एसिटिलीन गैस काम में ली जाती है। कौन सी गैस? एसिटिलीन। अब क्वेश्चन आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि भारत में केले को कौन सी विधि से पकाया जाता है? भारत में केले को कौन सी विधि से पकाया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा धूम्र उपचार विधि से। कौन सी विधि से? धूम्र उपचार विधि से केले को भारत में अधिकांशतः केले को इसी तरह से पकाया जाता है। कुछ कुछ जगह पर एसिटिलीन का उपयोग भी किया जाता है, एसिटिलीन गैस का, और कुछ कुछ जगह पर अदर मेथड्स भी यूज़ किए जाते हैं, लेकिन जो अधिकांशतः जिसका उपयोग किया जाता है वो कौन सा है? धूम्र उपचार विधि। अब मैं बता देता हूँ कि धूम्र उपचार विधि क्या होती है। इसमें क्या होता है कि सबसे पहले केले को एक चैम्बर में रखा जाता है, मतलब केले की बहुत जो बड़ी मात्रा होती है उसको एक कमरे में रख दिया जाता है और कमरे में रखने के बाद में उसको उस कमरे के अंदर बहुत सारा धुआं कर दिया जाता है और धुएं करने के बाद में उस कमरे को बंद कर देते हैं, जिससे एक और दो, एक या दो दिन में वो केले पक जाते हैं। तो धूम्र उपचार विधि का कौन से फल में काम में लेते हैं? केले को पकाने के लिए काम में ली जाती है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुक्कुट चेचक रोग की रोकथाम के लिए उपयोग में लेते हैं, यानी कुक्कुट में जो चेचक रोग है उसकी रोकथाम के लिए उपयोग में लेते हैं। क्या लेते हैं? Option A pigeon pox vaccine, option B penicillin, option C anacin और ऑप्शन डी एक्रीफ्लोविन। तो जो कुक्कुट में चेचक रोग होता है उसकी रोकथाम के लिए पीजन पॉक्स वैक्सीन काम में ली जाती है। क्या काम में ली जाती है? पीजन पॉक्स वैक्सीन काम में ली जाती है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय में गर्भावधि काल होता है। अब पिछली बार जो पेपर आया था, यानी कि सन 2012 का जो मैंने पेपर बताया था, उसमें पूछा था कि भैंस में गर्भावधि होती है। तो भैंस में गर्भावधि होती है 310 दिन की और गाय में होती है 280 दिन की। करेक्ट 280 दिन है, यहाँ पर 283 दिन दिए हुए हैं। तो गाय में गर्भावधि कितने दिन की होती है? 280 दिन की होती है। यहाँ पर तिरासी है तो तिरासी राइट माना जाएगा। और भैंस में 310 दिन की होती है, यहाँ पर 300 दिए हुए हैं। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेमेटोड से होने वाला रोग है मोलिया रोग, उकटा रोग, जड़ गलन और माथाबंदी। तो जड़ गलन को देख के स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं और जड़ गलन सही कर देते हैं, जबकि जड़ गलन यहाँ पर नहीं आएगा। यहाँ पर नेमेटोड से होने वाला रोग कौन सा होगा? मोलिया रोग। कौन सा रोग होगा? मोलिया रोग नेमेटोड से होता है। नेक्स्ट अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 16, ज्वार के दाने में सबसे अधिक मात्रा होती है। ऑप्शन है प्रोटीन, फिर वसा, फिर खनिज लवण और कार्बोहाइड्रेट। तो ज्वार के दाने में सबसे ज़्यादा क्या होती है? कार्बोहाइड्रेट होती है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बाजरे के दाने में सबसे ज़्यादा क्या होता है, तो बाजरे के दाने में सबसे ज़्यादा क्या होती है? वसा। जितनी भी अनाज वाली फसलें हैं गेहूं, जौ, मक्का, बाजरा, चावल, उसमें उनमें से सबसे ज़्यादा अगर आपसे वसा पूछ ली जाए कि वसा किसके किस फसल में होती है, तो सबसे ज़्यादा वसा होती है बाजरे की फसल में। ये क्वेश्चन डबल ए ओ में आया हुआ है। वहाँ पर क्वेश्चन ऐसे था कि निम्न में से सबसे अधिक वसा किस फसल में होती है, उसमें चावल भी था, गेहूँ भी था, मक्का भी था और बाजरा भी था। तो उसका राइट आंसर क्या था? उसका राइट आंसर था बाजरा। बाजरा में सबसे अधिक वसा होती है और ज्वार के दाने में सबसे अधिक कार्बोहाइड्रेट होता है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, प्याज के तीखेपन का कारण है। ऑप्शन है एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड, एस्कॉर्बिक अम्ल, साइटोनिन और एसिटिक अम्ल। तो इसका राइट आंसर होगा एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड। प्याज के तीखेपन का कारण क्या होता है? Allyl propyl disulphide. अगर आपसे पूछ लिया जाए कि लहसुन के तीखेपन का कारण क्या है, तो लहसुन के तीखेपन का क्या कारण क्या है? Allyl propyl, sorry di allyl disulphide. क्या हो जाएगा? डाई एलाइल डाइसल्फाइड लहसुन के तीखेपन का कारण है और प्याज के तीखेपन का कारण है एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय मूल के पूसा संस्थान के प्रथम निदेशक कौन थे? तो पूसा संस्थान के प्रथम निदेशक कौन थे? Doctor BP Pal. BP Pal Pusa संस्थान के प्रथम निदेशक थे। पूसा संस्थान का मतलब यहाँ पर है जो आईसीआर था उसी को पूसा संस्थान बोलते हैं। तो आईसीआर के प्रथम निदेशक कौन थे? निदेशक या महानिदेशक भी उसको बोल सकते हैं। कौन थे? Doctor BP Pal. फिर अगला क्वेश्चन है, किसकी उपस्थिति के कारण दूध का रंग सफ़ेद होता है? पिछली वीडियो में मैंने बताया था जब मैंने पेपर सॉल्व करवाया था, तो चलिए मैं बता देता हूँ एक बार फिर से। Question sorry option A lycopene, option B lactose, option C carotene और ऑप्शन डी केसिन। तो दूध का सफ़ेद रंग अगर पूछा जाता है आपसे तो केसिन प्रोटीन के कारण। अगर गाय के दूध का हल्का पीलापन आपसे पूछा जाता है तो कैरोटीन प्रोटीन। अगर आपसे पूछा जाता है कि टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है तो फिर पूछ आ, इसका राइट आंसर होगा लाइकोपीन। अगर आपसे पूछा जाता है कि दूध में कौन सी शर्करा होती है तो इसका राइट आंसर क्या होगा? लैक्टोज। एक क्वेश्चन में मैंने आपको चार क्वेश्चन सोल्व करवाए हैं, चलो वापस से बताता हूँ एक बार। क्वेश्चन है, दूध का सफ़ेद रंग किसके कारण होता है? तो दूध का सफ़ेद रंग किसके कारण होगा? केसीन प्रोटीन के कारण। किसके कारण होगा? केसीन प्रोटीन के कारण होगा। अगर आपसे पूछा जाता है कि दूध का हल्का पीलापन या गाय के दूध का हल्का पीलापन किसके कारण होता है, तो वो किसके कारण होगा? कैरोटीन के कारण होगा। अब क्वेश्चन नेक्स्ट है, अगर आपसे पूछा जाए कि टमाटर का लाल रंग किसके कारण होगा, तो उसका राइट आंसर क्या होगा? लाइकोपीन पिगमेंट के कारण। अगर आपसे अब पूछा जाए कि दूध का कार्बोहाइड्रेट कौन सा होता है या दूध हल्का मीठा किसके कारण लगता है, तो फिर राइट आंसर क्या होगा? लैक्टोज। अगर आपसे ये पूछा जाए कि दूध की शर्करा कौन सी होती है, तो भी आपका राइट आंसर क्या होगा? लैक्टोज। अगर आपसे पूछा जाए कि कार्बोहाइड्रेट का नाम क्या है, दूध के कार्बोहाइड्रेट का नाम क्या है, तो भी इसका राइट आंसर क्या होगा? लैक्टोज। क्वेश्चन घुमा के कैसे भी आ सकता है, आपको चारों तरफ से जानकारी से अपडेट रहना जरूरी है।
चलो अब एक जानकारी आपको मैं और दे देता हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैंने पिछली वीडियो के लिए बोला था आपको कि कम से कम 50 लाइक हो जाएंगे, लेकिन 50 की जगह वहाँ पर 25 लाइक भी नहीं हुए। ऐसे डीमोटिवेट होने के बाद में नेक्स्ट हो सकता है कि भविष्य में आपको वीडियो ना मिल पाए, इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपनी राय दें और आपको कौन सा मटीरियल आगे स्टडी मटीरियल चाहिए वो भी बताएं और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय राज्य एशिया की अंडे की टोकरी के नाम से जाना जाता है? अगर एशिया की अंडे की टोकरी पूछ ले आपसे या भारत की अंडे की टोकरी पूछ ले आपसे तो इसका राइट आंसर होगा आंध्र प्रदेश। अगर आपसे राजस्थान की अंडे की टोकरी पूछ ले तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा अजमेर जिला। अजमेर जिले में सबसे ज़्यादा राजस्थान में अंडे का उत्पादन होता है, इसलिए अजमेर जिले को राजस्थान की अंडे की टोकरी कहा जाता है। भारत की अंडे की टोकरी या एशिया की अंडे की टोकरी किसको बोला जाता है? वो बोला जाता है आंध्र प्रदेश को। किसको बोला जाता है? आंध्र प्रदेश को बोला जाता है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। मुर्गियों में चेचक रोग का क्या कारण है? मुर्गियों में चेचक रोग का क्या कारण है? ऑप्शन ए वायरस, फिर बी जीवाणु, फिर सी प्रोटोजोआ और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जो मुर्गियों में चेचक रोग होता है वो वायरस से होता है। किससे होता है? वायरस से होता है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। राजस्थान में अमेरिकन कपास का उत्पादन किस जिले में होता है? Option A Ganganagar, B Hanumangarh, C Jodhpur और डी बीकानेर। तो राजस्थान में अमेरिकन कपास का उत्पादन, अ, जो होता है वो श्री गंगानगर, अ, जिले में होता है। कहाँ पर होता है? श्री गंगानगर जिले में होता है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, फलों में कौन सी शर्करा होती है? तो फलों में कौन सी शर्करा होती है? फलों में हमेशा होती है फ्रुक्टोज शर्करा। कौन सी शर्करा होती है? फ्रुक्टोज शर्करा होती है। और शर्करा के कारण ही, इसी शर्करा के कारण ही फल हमें क्या लगते हैं? मीठे लगते हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि गन्ने में कौन सी शर्करा होती है, तो गन्ने में कौन सी शर्करा होती है? सुक्रोज शर्करा होती है। कौन सी? सुक्रोज शर्करा होती है। और इसी सुक्रोज शर्करा के कारण ही गन्ना हमें मीठा लगता है। तो फलों में फ्रुक्टोज और गन्ने में सुक्रोज शर्करा होती है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुदाब किसके द्वारा ज्ञात करते हैं? वायुदाब किसके द्वारा ज्ञात करते हैं? ऑप्शन है हाइग्रोमीटर, बैरोमीटर, लेक्टोमीटर और एनीमोमीटर। चारों मीटर की क्या क्या यूज है मैं सारे बताऊंगा आपको, ध्यान से सुनना। देखो पहले तो इस क्वेश्चन का आंसर बता देता हूँ। जो वायुदाब ज्ञात किया जाता है वो किया जाता है बैरोमीटर से, यानी कि जो एटमॉस्फेयर का जो प्रेशर ज्ञात किया जाता है या मेजर किया जाता है वो किया जाता है बैरोमीटर से। अब बता देता हूँ हाइग्रोमीटर किस काम आता है। हाइग्रोमीटर आता है वातावरण की नमी को मापने के लिए।
वातावरण की नमी को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? हाइग्रोमीटर का उपयोग किया जाता है। अब आता हूँ लेक्टोमीटर पर। लेक्टोमीटर का उपयोग किस लिए किया जाता है? लेक्टोमीटर का उपयोग किया जाता है लैक्टोज की मात्रा को और वसा की मात्रा को ज्ञात करने के लिए। दूध में लैक्टोज की वसा की मात्रा को ज्ञात करने के लिए लेक्टोमीटर का उपयोग किया जाता है। अब बात करता हूँ एनीमोमीटर की। ये एक ऐसा मीटर है एनीमोमीटर, आज तक सबसे ज़्यादा पूछा गया एनीमोमीटर ही है, क्योंकि इसी में स्टूडेंट कंफ्यूज होता है। एनीमोमीटर का उपयोग वायु की गति को मापने के लिए किया जाता है, यानी कि जो स्पीड होती है वायु की या विंड स्पीड होती है उसको मापने के लिए एनीमोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ ये चारों आपको समझ आ गए होंगे। प्लीज़ वीडियो को अभी तक भी आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से गेहूं में सिंचाई की क्रांतिक अवस्था है। Option A C R I, option B कल्ले फूटते समय, सी फूल आते समय और डी सभी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सी आर आई। अभी सी आर आई के तीन चार नाम है वो सभी बता देता हूँ मैं आपको। देखो गेहूं में जो सिंचाई की क्रांतिक अवस्था होती है वो होती है सी आर आई, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है क्राउन रूट इनिशिएशन और हिंदी में इसको बोला जाता है शीर्ष जड़ फुटान, यानी कि जो शीर्ष जड़ होती है उसके फूटते समय इसका, ये इस गेहूं में क्रांतिक अवस्था आ जाती है, सिंचाई की क्रांतिक अवस्था आ जाती है। अब आपको मैं ये भी बता देता हूँ कि ये अवस्था 21 दिन पर आती है। कितने दिन पर आती है? 21 दिन पर ये अवस्था आती है। अब आपको एक क्वेश्चन और बता देता हूँ मैं। नेक्स्ट है कि जो क्रांतिक अवस्था होती है उससे आप क्या समझते हो? सिंचाई की क्रांतिक अवस्था का मतलब ये होता है कि जब पौधा उगा हुआ होता है और जब उसकी क्रांतिक अवस्था आती है, अगर उस अवस्था में पौधे को सिंचाई जल उपलब्ध नहीं करवाया गया तो पौधा आगे सर्वाइव नहीं कर पाता है और पौधा क्या हो जाता है, मर जाता है। तो अब आप समझ गए होंगे कि क्रांतिक अवस्था का मतलब क्या होता है। क्रांतिक अवस्था का मतलब ये होता है कि अगर उस कंडीशन में उसको सिंचाई जल नहीं उपलब्ध करवाया गया तो पौधा मर जाएगा। तो गेहूं की क्रांतिक अवस्था कौन सी हो जाएगी? सी आर आई। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है और बड़े-बड़े एग्जाम में पूछा जाता है। सी आर आई, इसको क्राउन रूट इनिशिएशन कहते हैं, शीर्ष जड़ फुटान भी कहते हैं। इसमें 21 दिन की अवस्था पर यह आता है और जब ये अवस्था होती है तब उस समय गेहूं के पौधे में 3 से 4 पत्तियां होती हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि सी आर आई में कितनी पत्तियां होती हैं, तो सी आर आई स्टेज में 3 से 4 पत्तियां होती हैं। बिल्कुल राइट आंसर है ये इसका। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधार बीज पर लगाने वाले टैग का रंग कौन सा होता है? अब जो दो हज़ार का बारह का पेपर सॉल्व करवाया था उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रमाणित बीज पर कौन सा टैग लगा होता है, तो प्रमाणित बीज पर तो नीला टैग लगा होता है और आधार बीज पर कौन सा होता है? आधार बीज पर सफ़ेद टैग लगा होता है। अभी ये टैग की क्या रामायण है ये एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ। देखो, जब किसान कहीं भी बीज खरीदने जाता है किसान कहीं भी बीज खरीदने जाता है तो जब वो बीज खरीदता है तो हमेशा उसे एक ही प्रकार का बीज मिलता है और वो बीज होता है प्रमाणित बीज। कौन सा बीज होता है? प्रमाणित बीज। तो आपसे अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि किसानों को कौन सा बीज वितरित किया जाता है तो किसानों को हमेशा ही प्रमाणित बीज दिया जाता है। कौन सा बीज दिया जाता है? प्रमाणित बीज दिया जाता है। और उस प्रमाणित बीज पर कौन सा टैग होता है? नीले रंग का टैग लगा होता है। ये क्वेश्चन भी सुपरवाइजर 2012 में पूछा गया है और अदर एग्जाम्स में भी ये आता रहता है। अब आपसे पूछ लिया जाए कि आधार बीज पर कौन सा टैग होता है, तो आधार बीज पर होता है सफ़ेद रंग का टैग। अब ये टैग लगे कहाँ होते हैं? ये टैग देखो, जो गेहूं का सॉरी जो बीज का जो बैग होता है या थैला होता है उस पर कपड़े का एक टैग लगा होता है जिसमें उसकी सारी जानकारी होती है कि बीज में आनुवंशिक शुद्धता कितनी है, बीज में बीज की मात्रा कितनी है और उनसे जुड़े सारे ही जो उस बीज का ब्यौरा होता है वो उसमें लगा होता है। तो अलग-अलग जो बीज होते हैं उस पर अलग-अलग प्रकार का टैग लगा होता है, अलग-अलग कलर का टैग लगा होता है। तो प्रमाणित बीज जब हम खरीदेंगे तो उस पर नीले रंग का टैग लगा होगा और आधार बीज जो होगा उस पर कौन सा टैग लगा होगा? उस पर सफ़ेद टैग लगा होगा। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 है, डी सकरिंग व क्यूरिंग किस फसल में करते हैं? देखो डी सकरिंग व क्यूरिंग जो करते हैं वो तंबाकू की फसल में करते हैं। इस, ये ऐसी प्रोसेस है जिसमें तंबाकू की जो फ्लावर्स होते हैं, फूल होते हैं, उनको तोड़ देते हैं, जिससे उनकी पत्तियों की जो ग्रोथ होती है वो ज़्यादा होती है। और तंबाकू की एकमात्र फसल ऐसी होती है, हालांकि कुछ फसलें और होती हैं, लेकिन तंबाकू की फसल का मुख्य उद्देश्य उगाने का यही होता है कि हमें अधिक से अधिक संख्या में पत्तियाँ प्राप्त हो सकें। इसीलिए हम कौन सी प्रोसेस करते हैं, डी सकरिंग में क्यूरिंग नाम की एक प्रोसेस करते हैं तंबाकू में, जिसमें हम उसके फूल को क्या कर देते हैं, तोड़ देते हैं, जिससे उसमें फल नहीं बनते हैं और पत्तियों की ग्रोथ ज़्यादा होती है। अब तंबाकू की बात आ गई तो एक क्वेश्चन और बता देता हूँ आपको। अगर आपसे पूछा जाए कि तंबाकू के पौधे में नशीला पदार्थ कौन सा है या मादक पदार्थ कौन सा है, तो वो तो सब जानते हैं कि निकोटीन इसमें पाया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि तंबाकू का जो पौधा होता है उसमें निकोटीन बनता कहाँ पर है, तो बनता तो है वो जड़ में। कहाँ पर बनता है? बनता तो वो जड़ में है, लेकिन वो स्टोर कहाँ पर होता है, वो भंडारित कहाँ पर होता है? वो भंडारित होता है आके पत्तियों में। तो आपको अगर पूछा जाए कि तंबाकू में निकोटीन कहाँ पर बनता है, तो आपको पत्तियों पर नहीं करना है, राइट आंसर होगा उसका जड़। जड़ में बनता है और जड़ में बनने के बाद में स्टोर कहाँ पर होता है, पत्तियों में हो जाता है। तो ये कुछ क्वेश्चन थे। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। गौरव व मोनेटा किस फसल की किस्म है? तो जो गौरव व मोनेटा किस्में है वो सोयाबीन की। किसकी है? सोयाबीन की है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निपिंग किसे कहते हैं? अगला सवाल है निपिंग किसे कहते हैं? तो निपिंग सबसे पहले तो ये भी पूछा जा सकता है आपकी, आपसे कि निपिंग प्रोसेस किस में करते हैं। तो निपिंग प्रोसेस किस में करते हैं? चने में करते हैं। और निपिंग में क्या होता है कि चने की शीर्ष शाखाओं को तोड़ देते हैं, यानी कि चने की जो ऊपर की शाखाएं होती हैं उसको तोड़ देते हैं, जिससे उसकी ग्रोथ अधिक नहीं होती है और उसमें जो फलियाँ होती हैं वो अधिक बनती हैं। फलियों से मतलब मेरा वो है, वो फली ही होती है एक तरह की, जिसके अंदर चना बनता है। तो निपिंग प्रोसेस चने में करते हैं और इस प्रोसेस में क्या करते हैं, चने की शीर्ष शाखाएं तोड़ दी जाती हैं। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30 है, व्हाइट गोल्ड के नाम से जाने वाली फसल है। तो व्हाइट गोल्ड किसे कहते हैं? कपास को हमेशा सफ़ेद सोना हम बोलते आए हैं और आगे भी बोलते रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, एपिकल डोमिनेंस किस फसल में पाई जाती है? ये बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है। एपिकल डोमिनेंस किस फसल में पाई जाती है? एपिकल डोमिनेंस किस में पाई जाती है? गन्ने में पाई जाती है। इसमें क्या होता है, जहाँ पर से गन्ना उगता है वहाँ पर से और 2 3 4 शाखाएं निकल जाती है, तो उसको क्या बोला जाता है? एपिकल डोमिनेंस बोला जाता है। तो किस में पाई जाती है एपिकल डोमिनेंस? गन्ने में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, अंगूर में प्रूनिंग कब करते हैं? प्रूनिंग का मतलब क्या होता है? एक तो होता है प्रूनिंग प्रोसेस होता है। प्रूनिंग प्रोसेस में हम क्या करते हैं कि जो अंगूर का जो पहले सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि अंगूर का ना तो पेड़ होता है और ना ही पौधा होता है, अंगूर की बेल होती है। ठीक है, अंगूर एक बेल होती है और ये बेल फैलती है और इस पर क्या लगते हैं, इस पर लगते हैं अंगूर। तो अब पूछा गया है कि अंगूर में प्रूनिंग कब करनी चाहिए, तो इसका राइट आंसर तो बता देता हूँ मैं, इसका राइट आंसर होगा जनवरी। अब प्रूनिंग प्रोसेस भी बता देता हूँ। प्रूनिंग प्रोसेस का मतलब ये होता है कि पौधों में हम काट छाँट कर देते हैं। काट छाँट करने के बाद में क्या होता है कि पौधों की काट छाँट करने के बाद में वहाँ से नई शाखाएँ निकलती हैं और नई शाखाएँ बनती हैं, उससे अधिक फल लगते हैं और उत्पादन भी हमें अधिक प्राप्त होता है। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे कि प्रूनिंग क्या होती है। चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, पशुओं की हड्डियों की खाद से कौन सा पोषक तत्व प्राप्त होता है? पशुओं की हड्डियों की खाद से कौन सा पोषक तत्व प्राप्त होता है? तो फास्फोरस तत्व हमें प्राप्त होता है। पशुओं की हड्डियों की खाद से फास्फोरस तत्व प्राप्त होता है। फिर ये क्वेश्चन है, ये पीछे भी पूछा गया था और इस, इस पेपर में फिर से आ गया। राजस्थान की मेरिनो भेड़ की किस नस्ल को कहते हैं? राजस्थान की मेरिनो किसको कहते हैं? राजस्थान की मेरिनो कहते हैं चोकला को। इसको कहते हैं चोकला को राजस्थान की मेरिनो कहते हैं। और सबसे अच्छी जो ऊन होती है वो इसी से प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की अर्थव्यवस्था में सबसे प्रमुख पशु कौन सा है? अब यहाँ बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना। देखो राजस्थान की अर्थव्यवस्था पूछा, यहाँ पर भारत की नहीं पूछा। भारत की पूछा जाए तो उसमें भैंस है, क्योंकि सबसे अधिक दूध उत्पादन भैंस से ही होता है। अगर राजस्थान की पूछा जाए तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा क्या पाई जाती है? भेड़ें पाई जाती है। क्या पाई जाती है? भेड़ें पाई जाती हैं। और भेड़ से हमें क्या प्राप्त होती है? भेड़ से हमें ऊन प्राप्त होती है। और राजस्थान सॉरी भारत में सबसे ज़्यादा जो ऊन प्राप्त होती है वो हमें भेड़ से प्राप्त होती है। तो भेड़ से हमें ऊन प्राप्त होती है, इसलिए अर्थव्यवस्था राजस्थान की अर्थव्यवस्था में ये सबसे पहले स्थान पर आती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, खुरपका मुंहपका बीमारी किससे फैलती है? खुरपका मुंहपका बीमारी का जो वो है वायरस द्वारा होती है। वायरस से मैं याद आया, फिर से याद आ गया मेरे को, कोरोना वायरस चल रहा है बाहर, तो आप प्लीज़ घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और जो भी सरकार ने जो कदम उठाए हैं उनकी पाल उनकी पालना कीजिए और हो सकता है लॉकडाउन जल्दी ही खुल जाएगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं।
दूध में औसतन कितने प्रतिशत लैक्टोज होता है? देखो अब ये लैक्टोज फिर से आ गया। लैक्टोज का मतलब दूध का कार्बोहाइड्रेट, जिसके कारण दूध क्या लगता है? मीठा लगता है। लैक्टोज क्या होता है? दूध का कार्बोहाइड्रेट होता है, जिसके कारण दूध क्या लगता है? हल्का मीठा लगता है जब वो कच्चा रहता है तब। तो पूछा है कि लैक्टोज कितना होता है, दूध में औसतन लैक्टोज कितना होता है? तो दूध में औसतन लैक्टोज होता है 4.5%। कितना होता है? 4.5% लैक्टोज होता है। अगला क्वेश्चन है, दही जमने के लिए उपयुक्त तापमान। दही जमने के लिए उपयुक्त तापमान कितना होता है? 21 डिग्री सेल्सियस। कितना तापमान होता है? 21 डिग्री सेल्सियस तापमान दही जमने के लिए बिल्कुल उपयुक्त माना गया है। वहाँ पर आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि दही जमने के लिए उपयुक्त तापमान, तो कमरे के तापमान पर यह उपयुक्त तरीके से जमता है। तो ये 38 क्वेश्चन थे जो सन 2011 के जेट के पेपर में एग्रीकल्चर के पार्ट में पूछे गए थे। ये वो क्वेश्चन थे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आया होगा और आपको वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को अभी तक भी अगर आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट भी ज़रूर करना और कमेंट करने के साथ-साथ यह भी बताना कि अगला जो टॉपिक मैं डालूँ वो किस पे डालूँ। इसके अलावा मैं इसके और 15 पेपर और पुराने पेपर पड़े हैं मेरे पास सन 2019 तक के, वो सारे ही मैं आपको सॉल्व करवाऊँगा। आईसीआर के भी मैं आपको सॉल्व करवाऊँगा, बीएचयू के भी मैं आपको सॉल्व करवाऊँगा। बस आप आपका जो थोड़ा सहयोग है, सपोर्ट है, वो कमेंट बॉक्स में और लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब करके दिखाते रहें। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.